top 25 अ खाराँ अगर आप लोना के बारे में कुछ माजूमयात लाना चासे हैं तो हम कोशिश करेंगे कि अपने लेपेंडिद नौटपी कि मताबिके हैं आगाही दोटे है मार्केट की क्या स्ट्विशन है मार्केट की स्ट्विशन कुछ हास नहीं हाँ लोना के बारे में कुछ इंपोर्टन चीजे मैं आप रहों के सामने रख रहा हूं अगर आप लिंक पे आपने क्लिक किया है तो वीडियो आपको बताऊंगा कि आपको क्या स्ट्रेटेजी इन में इपलाई करने चाहिए जो कि आपके लिए कुछ ना कुछ फाइदा मन हो और रोना की प्राइस कहां तक जा सकती है एक्सपेक्टड अगर यह चीजे हुई इंप्लिमेंट हुई या नए ब्लॉकचेंग आने से लोना की प्राइस इस जगह से कितने परसंट आगे जा सकती है और अगर आगे चली भी जाती है तो क्या हमें फिर भी वेट करना होगा क्या हमें पिर भी इंतिजार करना होगा क नहीं हमें मार्कीर से ओड हो रहे हैं तो उन चीजों को आपको आपके सामने रखूंगा कि क्या सिचुईशन है सबसे पहले जो आ जाती है कि इस क्रेश से हमें एक लाइव लेसन मिला है कि कभी भी अपनी जितनी भी आपके पास इन्वेस्मेंट है उसको कभी भी किसी एक कोईन में ना रखे बहुत से कोईन गिर चुके हैं मैं यह नहीं किरा कि सरफ एक ही कोईन लोना जुता वो गिर चुका हैं बहुत से कोईन गिर चुके हैं लेकिन फिर भी और के मुकाबले में यह बहुत ज्यादा क्रेश कर चुका ह तो बेक एंड पे जो रीजन्स थे वो तो आरड़ी हम डिसकस कर चुके हैं लेकिन अब क्या होगा आने वाड़े दिनों में क्या होगा लोना के जो CEO है उस पर भी बहुत ज़्यादा क्यास रहे हैं मेरे नजर से ट्विटर पे एक न्यूज गुजर गई के इनको पता था कि म के लोग के पैसो को बचा सके के मार्कीट को ख्रेश होने से पेली ही वह अपने सलूशन की दरफ चले जाए तो ऐसी किसे किसम की नेरेटेव्स नहीं लेगई हैं अगर इनको जैसी ही मार्कीट ख्रेश होनी लगी तो इनको क्या बाइन्स के साथ मर्च करना चाहिए था जो क्या इनको बाइने जाल्प लेना चाहिए था क्या इनको बाइनस को बाइनस को मैं के बाइनस की ब्लाय ना को शाहिए under बाइनस का यह जाता है और उनके जो stable है कि से अगर इस्नों हों की तो क्या इन लोगों को इस चीज़ पर जाना चाहिए था लेकिन यह लोग नहीं गए तो कुछ गल्टी उन्होंने भी की हाँ एक और चीज़ के जब भी आप लोग अक्सर यह भी कहते कि आप दूसरों की चीज़ से अच्छा है कि इन्सान का अपना चीज़ हो तो यह बेटर स्टिलन उन्हें मार्कीट को स्टैबल नहीं कि अगर लोना का प्राइस कब जाएगा उपर इंपोर्टन चीज़ अगर यह रिब्रेंड कर दे दिन दप्राइस के नपां लेकिन अब कितना परसंट जाएगा आप 40 परसंट 50 परसंट 35 परसंट यहां तक जा सकता है तो क्या अगर मार्कीट यहां तक पहुंच जाती है यह याद रखेगा पॉइंट मैं आपके सामने रखता हूं अगर वो इसको रिब्रेंड करे तो अभी तक किसी किसम की नीज नहीं आई कि इसको रिब्रेंड कर रहा है कि नहीं लेकिन अगर करे तो क्या मार्कीट तो यही 40 परस 65 परसंट 50 परसंट अपनी इन्वेस्मेंट को निकाल ले अगर यह सिर्फ इस तरह करें कि एक्जेस्टिन ब्लोक्चेन पर सिर्फ पनी कोईन का नाम चैंज करें तो क्या मार्कीट तब भी उपर चले जाएगी तो मुझे नहीं लगता अब मुझे इस तरह नहीं लगता कि लोगों का जो ट्रस्ट अइस पर यह बहुत ही इन्होंने लोगों का ट्रस्ट हतम कर दिया इस करेंसी नहीं मार्कीट उपर अगर सर्फ नाम चैंज करेंगी और पुरानी ब्लोक्चेन पर इसको डालेंगे तो मुझे नहीं लगता कि मार्कीट उपर जाएगी दो चीज़ करेंगा नाम चैंज करेंगा करेंसी का तो तब यह एक्सपेक्टेड है कि मार्कीट उपर चले जाए हाँ एक और चीज़ के अगर मार्कीट में किसी किसम की निउज आ जा जाती है तब मार्केट उपर जा सकती है लेकिन अगर मार्केट में किसी किसम की नीज़ नहीं आती है अगर डंपी कर सकती है और भी नीज़ जा सकती है लेकिन अगर मार्केट में नीज़ नहीं आती है और इन्होंने यह निरेटिव ली तो मार्केट पर उपर चली जा सकती हाँ अग चीजों के वज़ा से मार्कीट पंग करें अगर नहीं होता तो इनको यह निरेटिफ लेने चाहिए मेरे ख्याल में तो तभी मार्कीट यह तोड़ा बहुत ऊपर चले जाएगी इनको एक और मैं जो समझ रहा हूं कि बाइनेंस ने में इनको बहुत स्यादा आफर्ज दी लेकिन स्टिल वही बात आ जाती है कि इनका अपना ब्लॉक्चैन था तो उसको चोड़ के किस तरह तो यह भी उनके लिए एक डिफिकल्ट सिच्टूइशन थी लोना में आप अगर 40% मार्कीट चली जाती है तो आप अपने investment को मैंने जिसरा आपको आलरी बता दिया कि अपने investment को निकाल दे कभी भी आप ऐसा ना करे कि अगर market उपर चल जा दे आपके तो कि नहीं मुझे वैट करना होगा कि market जब तक वन तक या टू तक नहीं जाती तो मैं इसको नहीं न खाल दे। बागी चोर दे शायद मार्की चली भी जाए। अगर इन्हों नाम भी चेंज लाइब भी और मार्कीट उपर चली गए। इसीасть की साथ कुछ गव graffiti यजू आ गई। damag अलशनिन मंदया ने अंवेसमेंट 45 से भी ऊपर चले जाएगी एक और मैं अगर यहां पर लोना को तोड़ा बहुत देख ले तो 15 मिन्स की ग्राब में आप अगर इसको तोड़ा देख ले तो किसी हास डुमेंद के अंदर कुछ हास फ्लेक्टुएशन शो नहीं करा जब मार्केट ज़या फ्लेक्टुएशन श करता है कि फ्लेक्टिश्वेशन वह अपने स्पोर्ट पे या रिजिस्टन पे शोग करता है तो यह बहुत चीज़ है कि कुछ हास फ्लेक्टिश्वेशन शो नहीं कर रहा है सैम अगर बुमबार्द करें बीडी सी की तो वह भी कुछ हास नहीं जिस तरह मैंने प्रीविएस में आप लोगों को बताया था कि आपने बीटी सी को भी मद्या नजर रखते हुए फेस्टे करने होंगे और बीटी सी का जो प्राइज है जो मुझे लगता है कि इस साल तक यही 30 से लेकर 40 की दर्मयान या 35 या 38 इसकी दर्मयान फ्लक्चुएशन शो करेगा तो अब वो जो मेरी जो एजम्शन्स थी या जो मेरी जो प्रेडिक्शन्स थी क्या ऐसा नजर आ रहा है कि वो एक रखीकत भी है तो अगर मार्कीट में ऐसी न्यूज आ जा जाती है आपने मार् मार्कीट को ढेखना हो गा कि अगर लोना अपनी ब्लोक्चैन और साथ में अपनी जो नाम इसको चांज मार्कीट में होना जाती है तो तब मेर्कीट ओपर जा सकती है 40idad ऐपर्संट या 35 परसंट तो तब आपने एकजेट करना होगा आपने कभी वेट नहीं करना कि आपको जितना भी मिले बस शुकर दा करके check कि athon एक और सी कि हमारा भी एक मसला है कि हम हम बेशक करने स्थिक को देखते हैं लेकिन करन सी के बैंकर चैन। बेंपिट्ड जो उनकी इन्वेस्ट है है या उनकी जो और वाली जो नेरिटिवग्स है या जो उनकी जो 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 कोशिश है कि करिंसी को स्टेबल करें हम उनको नहीं देखते हैं क्या तो यह चीजी भी तोड़ी आप लोगों को इनलाइस करने चाहिए और जिनकी इन्वेस्मेंट आलड़ी जुन्होंने एक पीक पे इन्वेस्मेंट की है और वो नेचे गिर चुके हैं तो उनको मै मार्कीट पर दुबारा गिर जाती है तो आप दुबारा जो निकाले होंगे वो दुबारा इन्वेस्ट करना होगा तो इस तरह कि आप अपने फंड्स को मुश्किल तो लग रहा है कि आप फुली अपने फंड्स को रिकवर कर सकें लेकिन लगता इसी है कि आप अपने जो coins है वो stable है और ऐसा लगता है कि market आने वाले दिनों में यह जो coins है यह अपने पुराने values को नहीं लेकिन 50% अपनी जो old उसकी जो rates थी वहां तक अपनी कोशिश करेगा या जो companies investment करना चाहती है या जो आना चाहती है तो उन चीजों के बारे में पिर आप लोगों को मैं साथ साथ updates दिया करूंगा यह updates थी सम्टाइम हम market को नहीं देखते सम्टाइम हम free नहीं होते या सम्टाइम हम analyze नहीं करते market की situation को या घर से बाहर होते या डिफिन मस्रोफियात की वज़ासे तो आपने भी इन चीजों को देखना होगा कि अगर इस तरह की narratives आपको नजर आ जाए तो आपको चाहिए कि आप investment करे अगेन होई बात कि अगर नाम चेंज साथ में उन्होंने अपना blockchain चेंज किया तो तभी आपको तोड़ा बहुत profit मिल सकता है और profit मिलने के माद आपने exit करना होगा आगे में बता रहा हूँ यह मेरा एक opinion है आप आप अपनी भी prediction जरूर करिएगा किसी भी currency के बारे में आप खुद भी तुलाबोत currency को search किया करें कि क्या क्या आने वाले future में यह narratives लेंगे और fast में जो narratives इन्होंने लिया है क्या उन narratives से हमें कुछ फाइदा हुआ है कि नहीं या उन narratives से market उपर गई है कि नहीं तो यही थी updates इंशाला मिलते हैं पर एक नेक्स वीडियो के साथ और उस्वात के लिए मताफिस